Assalam O Alaikum viewers, welcome back to English with Bilal. This is Bilal Qasim, your English trainer. और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है used to. जी हाँ, आज हम सीखेंगे कि ये used to को हम कब, कहाँ और कैसे इंग्लिश में इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले तो एक कंफ्यूजन जो लोगों को या इंग्लिश लर्नर्स को होती है used to के बारे में, वो ये कि वो यूज़ का मतलब इस्तेमाल करना समझते हैं, जबकि ये इस वाले used to का मतलब इस्तेमाल करना नहीं है। ये पूरा का पूरा एक प्रॉपर स्ट्रक्चर है, ठीक है, जिसका मतलब कुछ और ही निकलता है। तो क्या मतलब निकलता है, बने रहिए इस वीडियो में ताकि आपको इसका मतलब पता लग सके। मगर याद रखें, इस यूज़ का मतलब इस्तेमाल करना नहीं है। सबसे पहले मैं इसके यूजेज की बात करता हूं कि हम कब, कहां और कैसे इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देख, देख लें, यूजेज हमारे सामने मौजूद है। We use it for showing past daily routine. Past daily routine मतलब वो तमाम तर काम, वो सब के सब काम जो काम हम पास्ट में, माजी में रेगुलरली, रिपीटेडली, यानी कि वो रिपीट होते थे, उन तमाम कामों को किया करते थे, मगर अब वो काम नहीं होते हैं, ठीक है। वो सारे के सारे काम जो काम हम पास्ट में किया करते थे, मगर वो सब काम अब नहीं होते हैं। इस तरह के तमाम कामों को अगर हमें इंग्लिश में बताना है तो हम used to की मदद से बता सकते हैं। कैसे? जैसे मिसाल के तौर पर अगर मैं अपनी पास्ट की डेली रूटीन बताऊं, जैसे मैं कहूं अ, मैं सुबह जल्दी उठा करता था, फिर फ्रेश हुआ करता था, अ, ब्रेकफास्ट किया करता था, स्कूल जाया करता था और होमवर्क कंप्लीट किया करता था, मोबाइल यूज़ किया करता था, टिकटॉक बनाया करता था, सेल्फीज लिया करता था, दोस्तों के साथ आउटिंग पर जाया करता था। अब ये तमाम तर काम ओवरऑल सब के सब अगर मुझे इंग्लिश में बताने हैं तो मुझे चाहिए भैया used to. क्लियर? ठीक है, तो बढ़ते हैं आगे फार्मूले की तरफ के सेंटेंसेस कैसे बनाएंगे। सेंटेंसेस बनाने के लिए हमें पता है हमें चाहिए फार्मूला। तो used to का फार्मूला है सब्जेक्ट प्लस used to. यहाँ पर यूज का मतलब इस्तेमाल करना नहीं है, दोबारा बता देता हूँ। used to प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, ये हो गया हमारा अफर्मेटिव सेंटेंस। नेगेटिव में क्या हो जाएगा, पास्ट की बात कर रहे हैं तो पास्ट का हेल्पिंग वर्ब हमें पता है डिड होता है, ठीक है। Subject plus did plus not plus use to. अब यहां पर हम सेकंड फॉर्म लगा चुके हैं क्योंकि सेकंड फॉर्म बनी ही पास्ट के लिए, यानी कि पास्ट टेंस को बताने के लिए, माजी को बताने के लिए। तो यहाँ पर सेकंड फॉर्म पहले लग चुकी है, तो यहाँ पर हमें यूज़ की फर्स्ट फॉर्म लगानी है। और दोबारा बता दूं, यहाँ भी यूज़ का मतलब इस्तेमाल करना नहीं है, ठीक है। used to फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ऑब्जेक्ट, ये हो गया नेगेटिव। इंट्रोगेटिव में डिड आ जाएगा पहले, फिर सब्जेक्ट, फिर used to, फिर वर्ब, फिर ऑब्जेक्ट और क्वेश्चन मार्क। ये हो गया हमारा अफर्मेटिव, नेगेटिव, इंट्रोगेटिव का फार्मूला। डब्ल्यू एच चाहें तो डब्ल्यू एच भी इसका बना सकते हैं और इसका डब्ल्यू एच भी बनता है। एक एग्जाम्पल देख लेते हैं, एग्जाम्पल की मदद से इसको मजीद समझते हैं। जैसे I used to wake up early in the morning, I used to wake up early in the morning, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि मैं सुबह जल्दी उठा करता था, मगर अब नहीं उठता हूँ, अब जल्दी नहीं उठता हूँ। पहले क्यों उठा करता था? क्योंकि पहले मुझे स्कूल जाना पड़ता था, ठीक है, मुझे स्कूल जाना होता था, मैं स्कूल जाता था रेगुलरली। तो भाई अगर ये भी बताना है कि मैं स्कूल जाता था, अब तो नहीं जाता ना, क्या आप अब भी स्कूल जाते हैं? नहीं, ठीक है, जो मतलब स्कूल पढ़ चुके हैं, ठीक है, आ, उनकी बात कर रहा हूँ। क्या आप अब भी स्कूल जाते हैं? नहीं। तो आप तब जाया करते थे, या आपकी डेली रूटीन थी, ये रिपीटेड एक्शन था जो बार-बार रिपीट होता था पास्ट में। इसको अगर बताना है तो used to से बताएंगे, ठीक है। नेगेटिव देख लेते हैं इसका। I did not use to wake up early in the morning. Interrogative, did I use to wake up early in the morning, ठीक है। और जिन लोगों को उर्दू से या हिंदी से इंग्लिश में ट्रांसलेट करने होते हैं सेंटेंसेस, तो ट्रांसलेशन के लिए उर्दू या हिंदी की पहचान इसकी क्या है? ता था, ती थी या फिर ते थे, यानी ये वाले सेंटेंसेस जो एंड होते हैं ता था पर, ती थी पर या फिर ते थे पर। जैसे मैं स्कूल जाता था, जैसे वो रोज़ नई डिशेस पकाती थी। उम्मीद करता हूँ कि used to आप लोगों को अच्छे से समझ आ गया होगा। फिर भी अगर कोई डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। आ, वेल, आप चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले लें। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। मुझे दे इजाज़त सिर्फ इस एक बात के साथ कि होना है इंग्लिश में ब्राइट तो करो English with Bilal को सब्सक्राइब और वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड सर्कल में, ताकि वो भी हमारी वीडियोस से फ़ायदा उठा सकें। अल्लाह हाफिज़।